आपको लगता है कि चुनाव आयोग सच में जो है अपनी संवैधानिक ताकतों का कोई प्रयोग नहीं कर रहा है, एकदम न्यूट्रल बना पड़ा है और जिस तरीके के निर्देशित कर दिया जाता है उसी तरह से काम कर रहा है?
देखिए, जहां तक मुझे लगता है, जो मेरा थोड़ा सा अनुभव है, चुनाव आयोग एक बहुत पीछे तीन चार दस, चार दशक पहले चले जाएं उसकी तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन इधर पिछले कुछ दशकों में ये बात आयोग के ऊपर जो सवालिया निशान लगते आ रहे हैं, वो निश्चित रूप से वो एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में और एक किसी भी संवैधानिक संस्था के लिए कि उस पर सवाल खड़े हों, वो दुर्भाग्यपूर्ण तो है ही। लेकिन ये जो दबाव में, तो ये दबाव तो पहले भी रहे हैं, चाहे चुनाव की तिथियों के मामला हो, चाहे वो और कभी गड़बड़ियां चुनाव में हुई हों उसको लेकर हो, और जब आयोग पर जाता है तो कहीं ना कहीं सत्ता का कहीं ना कहीं प्रभाव तो परोक्ष अपरोक्ष देखने को मिला है। ये बात खाली आप भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में अगर ये कहें कि इधर पांच साल में ये हुआ है, इससे पहले तो बिल्कुल संवैधानिक संस्थाएं एकदम निष्पक्षता से और मर्यादाओं से काम कर रही थी, मुझे ऐसा समझ में नहीं आता है। ये पहले भी रहा है। हाँ, फर्क इतना सा तो जरूर कहा जा सकता है कि तब जो है कुछ चीजें ढकी रहती थी, अब थोड़ा सा उसका आ, आ, मतलब क्या शब्द प्रयोग किया जाना चाहिए कि वो आ, कुछ
थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत सर रोक रहा हूं थोड़ा सा, थोड़ा बहुत ओपन की बात नहीं है।
जी जी
उद्धव ठाकरे ने एकदम सीधा सीधा आरोप लगा दिया है कि 2024 का इलेक्शन होने के बाद अगर यही परिस्थितियां रही।
नहीं, मैं पिछले की मैं पिछ, नहीं, मैं पिछले मैं यही बात कह ये यही मैं कहने जा रहा हूँ। पहले ये चीजें थी, लेकिन अब ये आयोग के ऊपर खुल के और खुल्लम खुल्ला, जैसे 2000 करोड़ का राउत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि 2000 करोड़ रुपए में ये सारी चीजें, हमारा सिंबल और ये सब चला गया और पार्टी टूट गई और इस पर डील हुई, ये आरोप लगाए हैं। ये बात अपनी जगह क्या है, ये तो ना आप कह सकते हैं कि क्या सच है क्या नहीं है, लेकिन एक संवैधानिक संस्था के ऊपर सवालिया निशान तो लगा है जो नहीं लगना चाहिए। लेकिन आयोग की या ये जितने भी संवैधानिक संस्थाएं हैं और बहुत सी भी ऐसे कई उदाहरण हैं कि जिनको लेके भी चर्चा बनी रहती है, तो कहीं ना कहीं सत्ता में जो भी पार्टी रहती है उसका एक दबाव रहता है या उसका प्रभाव रहता है, कुछ भी कह लीजिए।
इधर देखने में ये आया है कि पिछले इलेक्शंस में भी, दो एक इलेक्शंस में भी विपक्ष ने ये आरोप लगाए कि साहब वो उनके दबाव में हमारी बात नहीं सुनी गई। इधर जब ये शिवसेना का मामला आया तो शिवसेना ने तो पूरी तरीके से खुल के और यहाँ तक कह दिया कि इस संवैधानिक संस्था का अब कोई महत्व नहीं, इसको समाप्त कर देना चाहिए। और इतना ही नहीं, उसके समर्थन में सुब्रमण्यम स्वामी जो भारतीय जनता पार्टी के हैं, उन्होंने भी उनकी बात का कहीं ना कहीं समर्थन किया। तो ये बात तो स्पष्ट है कि संवैधानिक संस्थाओं को अपनी मर्यादाओं में अपने कहीं ना कहीं दबाव से अलग हटके रहना चाहिए। लेकिन फिर सवाल वही होता है कि उसमें जो जजेस में आ जाइए, कोलेजियम, ये भी मांग उठने लगी है कि अब जो भी हो वो आयोग जो बने या उसका जो मुखिया बने वो कोलेजियम सिस्टम के हिसाब से बनना चाहिए या कुछ इस ढंग का प्रक्रिया होनी चाहिए ताकि वो सत्ता के या सरकार नियुक्त न करे। जब नियुक्त होगा तो उसमें कहीं ना कहीं उसका प्रभाव होगा, तो उस प्रभाव से संवैधानिक संस्था की मर्यादा बनाए रखने के लिए ये चीजें आ रही हैं और चीजें बदलती रहती हैं। तो इसलिए जहां तक मैं समझता हूं कि ये एक अच्छी बात नहीं है और इस प्रकरण में जिस ढंग से आया है तो, लेकिन एक बात और भी है इसमें जहां तक मुझे लगता है, जब कांग्रेस का विभाजन हुआ था तो उस समय भी जहां तक, अगर मैं गलत नहीं हूं, मुझे बहुत उससे नहीं कह रहा हूं, इसको कहीं संशोधन अगर हमारे और लोग बैठे हैं वो उसमें कर दें अगर कहीं गलत हूं, तो सादिक अली वाले मामले में जब कांग्रेस आई और कांग्रेस वो जब कांग्रेस का विभाजन का तब हुआ था तो सुप्रीम कोर्ट की ने ये बात कही थी कि चुनाव आयोग ही इसका फैसला करेगा सिंबल का। तो ये आ, सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन भी है, तो अगर ये मामला उठेगा तो ये गाइडलाइन कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट की उसमें आ, आधार बन सकती है।
हम्म।
अब इस मामले में क्या है उसमें क्या है ये तो कल पता लगेगा या जब निर्णय आएगा तो पता लगेगा।
सर लेकिन एक बात एक बात जो सवाल पे है वो ये सवाल है सर कि जो सिंबल है अगर वो बाला साहब ठाकरे ने बनाया, अगर शिवसेना का नाम बाला साहब ठाकरे ने बनाया, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि पारिवारिक वो है कि एक प्रॉपर्टी है कि उसको दे दिया जाएगा उनके बेटे को, ये मैं नहीं कह रहा हूं। तो क्या चुनाव आयोग ये देखता है कि कितने विधायक उसके समर्थन में, कितने विधायक उसके समर्थन में हैं? ये समर्थन और गैर समर्थन का विषय भी है क्या? किसी को अगर सिंबल अलॉट करना है तो।
नहीं देखिए, नहीं नहीं, सिंबल अलॉट करने में खाली विधायकों का या सांसदों का नहीं, पूरी पार्टी का आ, या पार्टी संगठन का, ये सारी चीजें मिला के होता है कि आखिर क्या स्थिति है। मतलब खाली एमएलए टूट जाए या एमपी टूट जाए, उस आधार पर पार्टी आ, दूसरे को दे दी जाए या उसका सिंबल भी उसको दे दिया जाए, जहां तक मुझे लगता है।
हम्म
बाकी इस मामले में तो जो विधिक ज्ञाता है वो लोग ज्यादा इसमें बेहतर प्रकाश डाल सकेंगे, लेकिन मुझे लगता है ये आधार नहीं है। संगठन संगठन में पार्टी के जो जिलों में और प्रदेश में जो संगठन है उसकी क्या स्थिति है, क्या सारे के सारे टूट के उधर चले गए या खाली विधायक और एमपी चले गए?
हम्म
तो ये क्या आधार है।
हम्म
तो ये अ, मुझे लगता है कि ये एक आधार नहीं हो सकता कि खाली जनप्रतिनिधि चले जाएं। हालांकि इसमें जनप्रतिनिधि ज्यादा गए हैं, बाकी संगठन के लोग उनके पास सोलह रह गए हैं, बाकी उनके साथ चले गए हैं पचास के करीब, लेकिन इनके पास, उद्धव जी के पास सोलह रह गए हैं और बाकी संगठन के जो पदाधिकारी हैं, जो संगठन है, उसकी पकड़ शायद उद्धव जी के पास है और शायद इसी आधार पर वो ये क्लेम कर रहे हैं कि खाली विधायकों के चले जाने से सरकार तो गिर सकती है या सरकार तो अल्पमत में हो सकती है, लेकिन पार्टी का को उसको दे दिया जाए जो टूट के गए हैं, जो मूल रूप से जिस पार्टी में थे उससे अलग हुए हैं, तो ये कई कॉम्प्लिकेटेड केसेस हैं। अब उसमें सुप्रीम कोर्ट क्या निर्णय लेता है ये तो देखने की बात होगी, लेकिन ये एक विवादास्पद केस।
ठीक बात है सर, मैं
जी
ठीक है, अब बोलिए बोलिए सर, पूरा करिए विवादास्पद।
हाँ, ये तो है, लेकिन इस मामले में जहां तक मुझे लगता है कि जो मैंने कहा कि सादिक अली वाला केस कांग्रेस का था, वो गाइडलाइन भी सुप्रीम कोर्ट का ही तो उसमें डिसीजन था, तो इस मामले में भी कहीं ना कहीं अपने सुप्रीम कोर्ट अपने उस आदेश को कैसे पलटेगी, किन आधारों पर पलटेगी, तो ये इतना आसान भी नहीं है उद्धव जी के लिए कि ये इनको मिल ही जाएगा। लेकिन ये अब तर्कों की बात है और नियमों की बात है, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था वो तो यही था कि आयोग देखेगा, निर्णय करेगा कि सिंबल किस पे जाएगा, यहाँ पार्टी का पूरा दे दिया गया है, तो इसमें थोड़ा सा फर्क तो है, लेकिन अगर वो गाइडलाइन हुई तो फिर चीजें क्या किधर ऊंट किस करवट बैठता है ये देखने की बात होगी।
ठीक बात।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ news nasha।